दोस्त, आपका स्वागत है रविराज दुर्गा यूट्यूब चैनल पे। आज दोस्त हम लोग बात करेंगे class 10th math में दो चर वाले रैखिक समीकरण के कई सारे नियम हैं जिससे वो सोल्व होता है। उसमें से एक नियम हम लोग पढ़ चुके हैं जिसका नाम है विलोपन विधि या लुप्तीकरण विधि, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। आज सेकेंड मेथड है जिसका नाम है प्रतिस्थापन विधि, substitution method. तो आज हम लोग यहीं पे बात करेंगे कि समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से कैसे सोल्व किया जाता है, substitution method से कैसे सोल्व करते हैं। चलिए तो इस पर बात करते हैं, आप वीडियो में बने रहिए। एक बार वीडियो देखिए, आपको इस विधि से न बनाने आ जाएगा, इसका मैं गारंटी लेता हूं। चलिए तो देखिए, तो नाम है प्रतिस्थापन विधि, नाम से क्लियर कर देंगे, नाम है प्रतिस्थापन विधि। प्रति मतलब होता है एक, आप जानते हैं प्रति मतलब क्या होता है, एक। प्रति मतलब होता है एक, एक। स्थापन मतलब होता है रख देना, सब्स्टिट्यूट कर देना, क्या कहता है स्थापना कर दीजिए, इसका मतलब उसमें हो गया। तो स्थापना मतलब रख देना, मतलब क्या, समीकरण में प्रतिस्थापन नाम से स्पष्ट है। आप यदि नाम को बहुत बढ़िया ढंग से देखेंगे, समझेंगे तो उसी में स्पष्ट है। प्रति मतलब एक, मतलब समीकरण एक से एक्स या वाई का मान निकाल के कोई एक का, सुनिए गौर से, प्रति मतलब एक, यानी समीकरण कोई एक से, समीकरण एक से एक्स या वाई का मान निकालकर अब कहां स्थापना कर देना है, दूसरे समीकरण में। मतलब एक वो समीकरण से एक्स वाई, वाई के मान निकाल के और दूसरे समीकरण में रख देना, मतलब प्रतिस्थापन विधि कहलाता है। नाम है प्रतिस्थापन विधि। प्रति मतलब एक, एक समीकरण से एक्स या वाई का मान निकालकर दूसरे समीकरण में सब्स्टिट्यूट कर, सब्स्टिट्यूट कर देना, रख देना ही क्या कहलाता है, प्रतिस्थापन विधि कहलाता है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, समझ आएगा। चलिए एग्जाम्पल से सोल्व करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल लेते हैं आपके लिए पहला क्वेश्चन, गौर से देखेंगे एग्जाम्पल में। प्रथम क्वेश्चन लेते हैं, seven x minus two y बराबर one, seven x minus two y equal to one. दूसरा समीकरण ले लेते हैं, three x plus four y बराबर पंद्रह, three x plus four y equal to पंद्रह। चलिए आप इसका एक विधि सीख चुके हैं, विलोपन, क्या विलोपन विधि, लेकिन आज कौन विधि से पढ़ेंगे, प्रतिस्थापन विधि से। एक बार एकदम देखिए ध्यान से, देखिए ये इसको मान लेंगे समीकरण एक, इसको क्या मान लेंगे समीकरण दो। प्रतिस्थापन विधि का मतलब आप क्या सीखे हैं, प्रति मतलब एक, एक से मान निकालिए दूसरा में डाल दीजिए, रख दीजिए। चलिए समीकरण एक से ना हम मान निकालते हैं, समीकरण एक से देखिए ये लिखते हैं समीकरण एक से, कुछ करते हैं, देखिए तो क्या करते हैं, seven x minus two y equal to कितना, वन। यहां से ना आप y या x किसी एक का मान निकाल लीजिए, जो आपका मर्जी हो उसका मान निकालिए, x का भी मान निकल सकता है या y का भी। चलिए हम y का निकालते हैं। टू वाई उधर जाएगा तो सोझे हो जाएगा, इधर माइनस टू वाई है, उन्हें हो जाएगा प्लस टू वाई, इन्हें हो जाएगा सेवन एक्स माइनस वन। आपको केवल y का मान चाहिए तो y बराबर क्या हो जाएगा, बोलिए y बराबर सेवन एक्स माइनस वन बाई टू। चलिए y का मान आ गया, y का मान आ गया। आप कहिएगा कि समीकरण एक से y के मान आप निकाल लिए, तो प्रतिस्थापन विधि में क्या है, प्रति मतलब एक, एक समीकरण से x या y का मान निकाल कर इसको क्या करना होगा, स्थापना करना होगा, किसमें, समीकरण दो में। तो चलिए देखिए, इसको आप समीकरण तीन भी बोल सकते हैं। और आप इधर देखिए, अब इधर देखिएगा बोर्ड पर, अब लिखिए कि समीकरण कै में, दो में, समीकरण दो में y का मान, y का मान रखने पर, समझिए आप क्या किए, समीकरण एक से y का मान ज्ञात किए, समीकरण एक से y का मान ज्ञात कीजिए और उस y को कहां रख रहे हैं, समीकरण में दो, समीकरण दो में मान रख रहे हैं। यही हुआ प्रतिस्थापन विधि, माने प्रति मतलब एक, एक से एक से y के मान निकालकर दूसरे समीकरण में रख देना ही कहलाता है प्रतिस्थापन विधि से हल हो गया। चलिए तो आप समीकरण दो में किसका मान रख रहे हैं, y के। समीकरण दो लिखिए, three x plus four y बराबर पंद्रह। अब बताइए थ्री एक्स के थ्री एक्स प्लस के प्लस फोर के फोर, और y के जगह पर y के वैल्यू, y के वैल्यू कितना है, seven x minus one by two बराबर पंद्रह। अब हल करते हैं, देखेंगे ध्यान से, थ्री एक्स प्लस, ये हल कैसे होगा, तो आप इसको बोल सकते हैं दो दूना चार, दो से कट गया, तो सात दूनी चौदह एक्स माइनस दो बराबर पंद्रह, चौदह को एक्स और तीन को एक्स, सत्रह एक्स, आई पंद्रह में दो जाके जुड़ जाएगा सत्रह, सत्रह से सत्रह खत्म, एक्स बराबर कितना आया, एक्स बराबर आ गया वन। बोलिए एक्स का मान आ गया। अब किसका मान चाहिए आपको, y का। बोलेगा सर y के मान यहाँ है ना, जिसको समीकरण तीन माने थे, अब बस हो गया खत्म। अब आप यहाँ देख सकते हैं, लिखिएगा कि समीकरण तीन में, क्या में, तीन में, आप ऐसा नहीं तीन में नहीं, आप एक दो कहीं भी रखिएगा आंसर सेम आएगा, तीन में रखने से डायरेक्ट आ जाएगा। समीकरण तीन में x का, समीकरण तीन में x का मान रखने पर, रखिए तो समीकरण तीन में, तीन क्या है, y बराबर, y बराबर सेवन एक्स Minus one by two. अब यहां पर x के मान कितना रखना है, वन रखिए तो y बराबर सात गुने एक सात minus one by two, y बराबर सात में से गया छह बाई दो, कर जाएगा कै मरतबे तीन मरतबे, y बराबर कितना आ गया तीन, मतलब x के मान वन और y के मान तीन। बोलिए यही समीकरण हुआ कि नहीं हुआ, हल हुआ कि नहीं हुआ, x और y के मान आया कि नहीं आया, आया। तो प्रतिस्थापन विधि में यही करना है कि आपको समीकरण एक से x या y किसी का भी मान निकाल के दूसरे समीकरण में क्या करना है, पुट कर देना है, रख देना है और वहां से आंसर निकाल लेना है। इसी मेथड का नाम है substitution method. तो देखिए अगर ये क्वेश्चन समझ गए होंगे तो एक क्वेश्चन और देते हैं। देखिए तो आइए आपके लिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन तैयार है। अगर फर्स्ट आप समझ गए होंगे तो वीडियो को रोककर आप सेकेंड क्वेश्चन खुद से सोल्व कीजिए। ठीक, देखिए ये सेकेंड क्वेश्चन है, आप किससे सोल्व करना है, किस विधि से, प्रतिस्थापन विधि से। ठीक है, तो सोल्व करना है, वीडियो रोकिए खुद से सोल्व कीजिए अगर आप सीखना चाहते हैं तो। आइए अब हम इसको बनाते हैं। प्रतिस्थापन विधि का मतलब सिखा चुके हैं कि समीकरण एक से एक्स या वाई के मान निकाल लीजिए और समीकरण दो में क्या कीजिए, रख दीजिए, डाल दीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए वही काम करते हैं, इसको समीकरण एक मान लेते हैं, इसको समीकरण दो मान लेते हैं। समीकरण एक से ना कुछ के मान ज्ञात कर लीजिए। आप बोलिएगा y के, तो देखिए y कैसे ज्ञात होगा, थ्री एक्स और उन्हें प्लस चार लेगा तो माइनस चार बराबर माइनस वन जाएगा तो होगा प्लस वाई, मतलब डायरेक्ट एक के लाइन में ला दिए समीकरण एक से, यहाँ लिख देंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से आपने y का मान निकाला, आपने क्या किया, समीकरण एक से y का मान निकाला। कहिएगा सर x का निकालेंगे तो, तो ये कोई दिक्कत नहीं है, आंसर सेम आएगा, आप x का भी निकाल सकते हैं। चलिए y के मान निकाल लिए, तब इसको क्या करें, अगर y के मान आ गया तो क्या करें, तो जिस समीकरण से निकाले हैं y का मान, ओकरा अलावा एक और समीकरण हुआ कि नहीं होगा, होगा, मतलब एक समीकरण में से निकाल लेना है और दूसरे में डाल देना है। तो समीकरण एक से यदि y के मान आ गया इतना, तो इसको कहाँ रख देंगे, इसको समीकरण तीन भी बोल सकते हैं और लिखेंगे समीकरण दो में, दो में समीकरण एक से y के मान निकाले और दो में रख रहे हैं, समीकरण दो में y का मान रखने पर रखिए तो थ्री एक्स, सॉरी यहां देखिए समीकरण दो क्या है, यहां है five x plus two y equal to twelve, इसमें y के मान रखना है तो फाइव एक्स जैसे के तैसे प्लस टू के टू, और y के मान कितना है, y के मान थ्री एक्स माइनस फोर बराबर बारह। अब चलिए इसको सोल्व करते हैं, ध्यान से देखेंगे, फाइव एक्स प्लस तीन दूनी के छः एक्स माइनस आठ बराबर बारह, छः एक्स और पाँच एक्स, बोलेगा सर ग्यारह एक्स, ये बारह माइनस आठ होने जाएगा तो प्लस आठ, बारह आठ बीस, तो इसीलिए एक्स बराबर बीस बटा में ग्यारह। एक्स का मान कितना आ गया, बीस बटा ग्यारह, दिखाई दे रहा है, एक्स बराबर बीस बटा ग्यारह। इसको क्या करेंगे बताइए, इसको ना आप समीकरण एक दो तीन कहीं भी रखिएगा आंसर सेम आ जाएगा। तो समीकरण तीन में रखेंगे डायरेक्ट आएगा, लिख देंगे समीकरण तीन में किसका मान, समीकरण तीन में x का मान रखने पर, रखिए तो समीकरण तीन में, कहेगा समीकरण तीन क्या है, यहाँ है, देखिए लिखिए three x minus four equal to y. यहां आपको x का मान रखना है, कैसे रखेंगे देखिए, थ्री के थ्री उतारेंगे, x के जगह पर कितना बीस बटा ग्यारह माइनस चार इक्वल टू वाई, बीस तिहाई साठ बटा ग्यारह माइनस चार इक्वल टू वाई, ग्यारह एक कैल्शियम ग्यारह साठ माइनस ग्यारह चौक चौवालीस इक्वल टू वाई, चौवालीस छः पचास दस साठ, मतलब सोलह बटा में ग्यारह। ये किसका मान आ गया, y का। x का मान यहाँ कितना आ चुका था, x बराबर बीस बटा ग्यारह और y के मान सोलह बटा ग्यारह, और यही क्या हो गया आंसर। तो दूसरा एग्जाम्पल आप समझ पाए, एक लास्ट एग्जाम्पल देंगे, उसको बना लीजिए और आज के बाद प्रतिस्थापन विधि आपको आ गया होगा। एक क्वेश्चन और, तो देखिए सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए तीसरा एग्जाम्पल है आपके लिए, तीसरा एग्जाम्पल, इसको आप क्वेश्चन को देख लीजिए, वीडियो रोक लीजिए और खुद से सोल्व कर दीजिए, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन हम सोल्व कराते हैं। इसको सोल्व करना है प्रतिस्थापन विधि से, और प्रतिस्थापन विधि का मतलब आप जानते हैं कि समीकरण एक से किसी भी वेरिएबल का, x का हो या वो y का हो, मान निकाल लेना है और समीकरण दो में क्या करना है, डाल देना है। यही कहलाता है प्रतिस्थापन विधि से हल। चलिए देखिए, इसको समीकरण एक से ना हम कुछ मान निकालते हैं। समीकरण कैसे, एक से, इस बार x का मान निकालते हैं, हर बार y निकल रहा था, तो x का मान कैसे निकलेगा, देखिए टू एक्स बराबर दस माइनस थ्री वाई होगा कि नहीं होगा, दस आई प्लस थ्री निकलेगा तो माइनस थ्री वाई, इसीलिए x बराबर कितना, दस माइनस थ्री वाई बटा में टू। ये किसका वैल्यू आ गया, x का। इसको कितना मान लेंगे, समीकरण तीन, x का वैल्यू आ गया। आपने क्या किया कि समीकरण एक से ना x का मान ज्ञात कर लिया। अगर समीकरण एक से आपने x का मान निकाला तो इसको कहां डाल देना है, समीकरण दो में। क्यों? क्योंकि प्रतिस्थापन विधि का यही रूले है कि एक से मान निकाल लिया दूसरा में डाल दीजिए। बोले कोई डाउट नहीं ना? चलिए <clears throat> अब देखिए, अब यहां लिख दीजिए समीकरण दो में x का मान रखने पर रखेंगे, समझेंगे। समीकरण दो देखिए, फाइव फाइव एक्स के जगह पर कितना, दस माइनस थ्री वाई एक बट्टा में two, five x plus seven y equal to कितना, पंद्रह। चलेंगे देखेंगे, देखते रहिए, दस पचे दस पचे पचास, तो पचास बट्टा में दो, दो सबके लिए है, दस पचे पचास बट्टा में दो माइनस पाँच तिहाई पंद्रह वाई बट्टा में दो प्लस सेवन वाई बराबर पंद्रह। आप यहाँ गौर से देखेंगे, <clears throat> इधर सोल्व करते हैं, पच्चीस दूना पचास, तो पच्चीस माइनस पंद्रह वाई बट्टा में दो plus seven y equal to पंद्रह, आई पच्चीस जाएगा उन्हें अभी नहीं। देखिए अब अगला लाइन, अभी तक यहाँ तक कोई डाउट है नहीं ना? चलिए तो देखिएगा, तो ई दोनों के y के मान निकाले, इसको छोड़ दीजिए, तो माइनस पंद्रह वाई अब बटा में टू अब प्लस में सात वाई बराबर पंद्रह, आई प्लस पच्चीस जाएगा तो उन्हें माइनस पच्चीस, बट्टा में ना कुछ होता एक, दो एक के उत्तम दो, देखेंगे लंबा क्वेश्चन है, दो एक के उत्तम दो, माइनस पंद्रह वाई अब प्लस के प्लस सात दूना चौदह वाई बराबर पच्चीस में से पंद्रह में से पच्चीस जाएगा कितना बोलो कितना, पंद्रह में से पच्चीस जाएगा माइनस दस, पंद्रह दस पच्चीस, कोई डाउट नहीं ना? चलिए अब बोलिएगा आप कि सर माइनस में पंद्रह वाई या प्लस में चौदह वाई, क्या माइनस में वाई बाई टू नहीं हो जाएगा, बराबर माइनस दस, माइनस माइनस खत्म, वाई बराबर दस दूनी बीस, वाई के मान कितना आया बीस, वाई के मान बीस आया। इसी वाई के मान को समीकरण तीन में रखेंगे तो एक्स का मान आएगा। तो देखेंगे यहाँ पर, देखेंगे लिखते हैं समीकरण तीन में y का मान रखने पर, समीकरण तीन क्या है, x बराबर दस minus three y by two, x बराबर दस माइनस थ्री और y के जगह पर बीस बाई टू, एक्स बराबर दस माइनस बीस तिहाई साठ बाई टू, दस में से साठ गया माइनस पचास बाई दो, कट जाएगा कितना पच्चीस मरतबे, और x का आंसर कितना आएगा, x का मान माइनस में पच्चीस, पच्चीस दूना पचास कटा, x का मान आया माइनस में पच्चीस, y के मान आया बीस, और ये हुआ क्वेश्चन कंप्लीट। अगर आप ये विधि सीख गए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए काफी बेनिफिट मिलेगा इससे, और लाइक कर दीजिए, ठीक।